चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। स्वागत है आप सभी का wifistudy पर और करंट अफेयर का एक कंपाइलेशन करने की कोशिश करेंगे यहाँ पे हम। जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, आवाज़ आ रही है, ऑडिबल हूँ मैं आप सभी को। तो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। चलिए, तो अपने करंट अफेयर स्टार्ट करेंगे आज, है ना। और बाकी रेगुलर क्लास सात बजे होती है और मैं यहाँ पे आज एक टेन ए एम पे भी क्लास कराऊंगा wifistudy पे, जो हम एक तरीके से कंपाइलेशन, फाइनल कंपाइलेशन करने वाले हैं। जितना भी पढ़ा है उसके बाद एक फाइनल कंपाइलेशन कि जो भी छूट गया है उसका कवरेज हो जाए, रिवीजन हो जाए। चलिए, तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिएगा, Aman Sir wifistudy, जिससे आप मुझसे कनेक्ट हो सकें। ये Unacademy कॉम्बैक्ट होने वाला है इंग्लिश का सोलह जनवरी। मेरा कोड यूज़ करिए लाइव अमन और एक्सेस करिएगा। आप Ask Doubt का ऑप्शन, रेस हैंड का ऑप्शन और ठीक है रिपोर्ट एंड विन का, ये सारे फीचर्स यूटिलाइज कर सकते हैं Unacademy के। और वर्ल्ड अफेयर्स की वीडियो आ चुकी है आज की, ठीक है, अवेलेबल है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल्स पर। तो आप ऊपर देखिएगा, पिन करके भी दिया हुआ है। और एनीवे आप वर्ल्ड अफेयर्स पे जाके भी सबसे पहले इस समय जो वीडियो देख सकते हो वो मेरी है, अवेलेबल होगी, ठीक है, तो ज़रूर देखिएगा। फ्री क्लासेस रात को स्टार्ट हो जाएंगी दोबारा आपके, जो होती है refer code live Aman use करिएगा। जो पर्सनल गाइडेंस प्रोग्राम है, जैसे उन्नीस जनवरी का प्रोग्राम, ये बैच, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी तक तैयारी करना स्टार्ट नहीं करी है तो दोस्तों इस बैच को यूज़ करके आप तैयारी कर सकते हो। ssc गोल में जब आप सब्सक्रिप्शन लोगे, कोड लगाइएगा लाइव अमन, जिससे आपकी फ़ीस जो है कम हो जाएगी। इसकी जगह आपकी फ़ीस जो है इतनी करने के लिए ये इधर कोड लगाना लाइव अमन, ठीक है। चलिए, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने बताइएगा, कौन से डिस्ट्रिक्ट को हाल फिलहाल में प्राइम मिनिस्टर किसान नेशनल अवार्ड के लिए चूज किया। पहला ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसको प्रधानमंत्री किसान नेशनल अवार्ड के लिए चुना गया है, कौन से डिस्ट्रिक्ट को, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन? हाँ बिल्कुल अनामिका, क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो जाएंगे आपके, ठीक है। अनंतपुरमा इसका आंसर है कि ये जो डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, अनंतपुरम जो डिस्ट्रिक्ट है इसको प्राइम मिनिस्टर किसान नेशनल अवार्ड के लिए जो है चुना गया है। एक पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल बीस इक्कीस कौन जीते, ठीक है। अगर कोई टाइटल का क्वेश्चन आता है तो वो एमसीक्यू हंड्रेड परसेंट आपको कहीं ना कहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल जो है बीस इक्कीस कौन जीते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, बताइए आंसर क्या है। ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल बीस इक्कीस कौन जीते हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, नोवैक, ठीक है, जोकोविच जो है ये जीते हैं। ऑब्वियसली बड़े फेमस खिलाड़ी हैं, यही जीतते हैं नाइन्टी नाइन परसेंट ज़्यादातर हर एक टाइटल, ठीक है। देखिए हाल फिलहाल में जो है गूगल क्लाउड ने अपने इंडियन ऑपरेशन के लिए, गूगल क्लाउड ने अपने इंडियन ऑपरेशन के लिए किसे जो है न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर घोषित किया, पता ही। तो अभी एमडी कौन है गूगल क्लाउड इंडिया के लिए? जैसे आपको पता होगा अभी गूगल क्लाउड ने टाई अप भी किया हुआ है, ठीक है, दो तीन कंपनी के साथ, विप्रो के साथ भी टाई अप किया है, ठीक है, और भी हैं उनके साथ जिनके साथ टाई अप किया गया है। अभी बताइए मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है गूगल क्लाउड इंडिया के? तो आंसर है विक्रम सिंह बेदी। एक और क्वेश्चन देखिएगा बेटा, शेयर करना सारे के सारे। देखिए आप सभी जानते हैं अब जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है, और वहाँ पर केंद्र सरकार की ही जिम्मेदारी बनती है सारा विकास करने की। तो जो सेंट्रल स्कीम है उसके तहत, ठीक है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए कितना अमाउंट दिया है जम्मू कश्मीर के लिए, कितना अमाउंट अनाउंस किया है? गुड मॉर्निंग डियर निगर। तो देखो जम्मू कश्मीर के लिए कितना अमाउंट अनाउंस किया है, तो देखो बाय फैक्ट देखा जाए तो याद नहीं कर पा सकते, लेकिन थोड़ा बहुत अंदाज़ा रख लीजिएगा कि two eight four double zero zero का जो है राउंड फिगर एक याद करिएगा क्योंकि ये ज़रूरी है, ठीक है। बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अगर देखा जाए ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स बीस इक्कीस का रिपोर्ट, तो इंडिया कितने परसेंट ग्रो करेगा? बताइएगा इंडिया की ग्रोथ परसेंटेज ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स के अनुसार कितनी है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन? ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स के अनुसार इंडिया की ग्रोथ परसेंट कितनी है? तो ये टेन पॉइंट टू परसेंट है। एक और क्वेश्चन देखिए, recently which e bike was launch by IIT Madras startup Pi Beam Electric? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आईआईटी मद्रास का जो स्टार्टअप है, ये आईआईटी मद्रास का स्टार्टअप है पाई बीम इलेक्ट्रिक, तो इनके द्वारा एक ई बाइक लॉन्च करी गई है। अब ई बाइक का नाम पूछा गया है, कौन सा ई बाइक जो है इनके द्वारा लॉन्च किया गया है? गुड मॉर्निंग प्रकाश, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पाई बीम इलेक्ट्रिक जो आईआईटी मद्रास का स्टार्टअप है, इनके द्वारा ई बाइक कौन सी लॉन्च की गई है? चलिए अभी तक किसी का आंसर नहीं आया। आंसर इसका क्या है? ठीक है, पीमो है क्या इसका आंसर? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डी है क्या इस क्वेश्चन का आंसर? डी है आंसर। जल्दी आंसर दो यार। चलिए तो आंसर इस क्वेश्चन का डी है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखिए ब्रिक्स बीस इक्कीस जो है, इन्होंने ब्रिक्स ने अभी हाल फिलहाल में वेबसाइट लॉन्च की है और वो ब्रिक्स की तरफ से जो है इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के द्वारा एस जयशंकर जी के द्वारा जो है लॉन्च की गई है। बस इतना सा पूछा गया है कि ये जो वेबसाइट है वो कौन सी है, क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि भाई ये गवर्नमेंट इनकी वेबसाइट है, डॉट इन की, डॉट कॉम की या डॉट ऑर जी की। बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ठीक है, वैसे तो बड़ी कॉमन सेंस की बात है, ये क्या होना चाहिए। ठीक है, ए बी सी डी में से कौन सा इसका आंसर सही है? Dot in, government dot in, dot com या ओ आर जी, बाकी सब तो सेम है।
चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ध्यान रखिएगा गवर्नमेंट डॉट इन है, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किया गया। ठीक है, where is India first of its kind PGI amputee clinic located? ठीक है, एम्प्यूटी जिनके, ठीक है, बाय एक्सीडेंटल जो है, है ना, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पीजीआई एम्प्यूटी क्लिनिक जो है भारत का सबसे पहला लॉन्च किया गया है कहाँ पर, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। भारत का सबसे पहला पीजीआई एम्प्यूटी क्लिनिक जो है कहाँ पर लॉन्च किया गया है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। भारत का सबसे पहला पीजीआई एम्प्यूटी क्लिनिक कहाँ पर लॉन्च किया गया है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, चंडीगढ़ इसका आंसर। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिएगा, सोयल हेल्थ कार्ड जो है ऑब्जर्व किया जाता है ये डे किस दिन, कमेंट करिएगा ये डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है। चलिए, तो ये किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, 19 फरवरी को। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिएगा, where was the new interceptor boat ICGC, ठीक है, कमीशन जल्दी से बताइएगा। जो न्यू इंटरसेप्टर बोट है आईसीजीसी सी फोर फाइव थ्री जो है कहाँ पे कमीशन किया गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये कमीशन कहाँ पे, चेन्नई में किया गया था। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करेगा। देखिए आईसी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने हाल फिलहाल में कौन सी कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है, ठीक है, ऐसे पार्टनरशिप के क्वेश्चन बहुत मिलते हैं कि ये पार्टनरशिप किस लिए की गई है, ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस के लिए जो है ये पार्टनरशिप करी गई है। अब सवाल बस इतना पूछा गया कौन से कंपनी के साथ ये पार्टनरशिप है, फ्लिपकार्ट के साथ है, अमेजोन के साथ, मिंत्रा, ये ईबे, और देख किसके साथ ये पार्टनरशिप है। तो दोस्तों ये पार्टनरशिप किसके साथ है, ये फ्लिपकार्ट के साथ है। ठीक है, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने ये पार्टनरशिप फ्लिपकार्ट के साथ करी है ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस के लिए। पीजीए चैंपियनशिप 2021 कौन जीते हैं, बताइएगा। पीजीए चैंपियनशिप 2021 कौन जीते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। पीजीए चैंपियनशिप 2021 कौन जीते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्त। चलिए, तो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन आंसर है इस क्वेश्चन का कि ये फिल मिकेल्सन जो है ये जीते हैं। एक और क्वेश्चन देखिएगा।
Which country did India sign the comprehensive economic cooperation partnership agreement? ये कौन सी कंट्री के साथ इंडिया ने comprehensive economic cooperation and partnership agreement CECPA जो है साइन कर रखा है? बताइए इंडिया ने किसके साथ साइन कर रखा है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कौन सी कंट्री के साथ ये साइन कर रखा है? तो देखिए वैसे तो इसमें ये जो ऑप्शन दे रखे हैं इसमें बहुत सारे और भी देश हैं इसके अलावा भी जिनके साथ हमने CECPA साइन कर रखा है। तो बस इसमें मॉरिशियस दे रखा है, ठीक है, मॉरिशियस इसका आंसर है कि मॉरिशियस इसका आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। Story I must tell an actor emotional journey, ये ऑटोबायोग्राफी है कौन से एक्टर की, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Story I must tell an actor emotional journey, तो ये एक कबीर बेदी नाम के एक्ट्रेस है, उनका ये जो है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, agriculture in Indian contemporary challenge, ये किताब किसकी, ठीक है। अभी ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एग्रीकल्चर लॉ अभी वापस लिए गए हैं, तो उन पे क्वेश्चन थे कुछ करंट अफेयर के, ये वाले भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि भाई कौन सी किताब लिखेगी एग्रीकल्चर के ऊपर। Agriculture in India contemporary challenge जो है ये किताब किसके द्वारा लिखी गई, तो एक अच्छा क्वेश्चन, एक महत्वपूर्ण सवाल, ये किसके द्वारा लिखी गई, ये मोहन कांडा के द्वारा जो है ये किताब लिखी गई। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इंडिया ने कौन से देश के साथ मेमोरेंडम साइन किया है कि इंडिया इन दे, इस देश में अराउंड छः सेकेंडरी स्कूल हैं जहां पर कंस्ट्रक्शन वर्क करेंगे, उसे रिकंस्ट्रक्ट करेंगे। बताइए इंडिया ने किसके साथ ये टाई अप किया है? ऐसी उदारता इंडिया नेपाल के साथ ही दिखाता है वैसे तो, कि नेपाल में ही ऐसे कंस्ट्रक्शन करता है, तो नेपाल ही इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड मेटलर्जी डे का थीम क्या है? What is the theme of world metallurgy day? बताइए वर्ल्ड मेटलर्जी डे का थीम क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो एक अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि जो वर्ल्ड मेटलर्जी डे है इसका थीम क्या है। तो दोस्तों इसका थीम है वर्ल्ड मेटलर्जी डे का मेजरमेंट फॉर हेल्थ, ठीक है, इसका थीम क्या है? मेजरमेंट फॉर हेल्थ इसका थीम है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर, ये क्वेश्चन कर लो क्योंकि ये नाम देश से संबंधित पूछा गया है कि इसामू अक्साकी जो है जिनका निधन हुआ है फिलहाल में, ये किस देश से संबंधित थे? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, बताइए आंसर। फिजिक्स थे, किस देश से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जापान, चाइना, वियतनाम या थाईलैंड, इनमें से कौन सा देश है जिससे ये संबंधित थे? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिए। चलिए, तो ये किससे संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये जापान से संबंधित थे। एक और क्वेश्चन बताइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Spacecraft is named after whom which arrived in International Space Station with about 8000 pound of cargo. बताइए स्पेस स्टेशन जो है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में एक स्पेसक्राफ्ट भेजा गया है और पूछा गया वो किसके नाम पे रखा गया है और जिसमें 8000 पाउंड कार्गो है। ठीक है, बताइए किसके नाम पे वो स्पेसक्राफ्ट रखा गया है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा गया है। अब थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, बताइए किसके नाम पे एक स्पेसक्राफ्ट रखा गया है जिसको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा गया। तो ध्यान रखिएगा ये किनके नाम पे रखा गया है, तो आंसर है कैथरीन जॉनसन के नाम पे वो स्पेसक्राफ्ट रखा गया है, जिसे कहाँ पे भेजा गया, इंटरनेशनल आईएसएस पे भेजा गया। Platform scale for a post pandemic world. ये देखिए कोरोना वायरस के इम्पैक्ट से बहुत सारी चीज़ें बदली हैं, अब उसी के ऊपर एक किताब लिखेगी, ठीक है, platform scale for a post pandemic world. सवाल ये पूछा रहा है किस किताब के ऑथर कौन है, तो आंसर है इस क्वेश्चन का संगीत पोल चौधरी इसका आंसर। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखिए पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट पहले इन्होंने छोड़ा और अब इन्होंने ज्वाइन किया, नाम है यूएसए, जो बाइडेन के समय में इसे ज्वाइन किया गया था, रीज्वाइन। ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। कौन सी कंट्री क्लेम कर रही है कि इन्होंने वर्ल्ड फर्स्ट एनर्जी आइलैंड बनाया है नॉर्थ सी में? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि ये कंट्री क्लेम कर रही है कि इन्होंने बनाया है world first energy island North Sea में। तो बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, ध्यान रखिएगा डेनमार्क इसका आंसर है, डेनमार्क। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पारस एरोस्पेस ऑफ इंडिया, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। ठीक है, ये पारस एरोस्पेस ऑफ इंडिया है, इन्होंने मेमोरेंडम साइन किया था स्पीयर यूएवी बेस्ड जो है निक्सोन 40 सिस्टम के लिए। और सवाल पूछा जा रहा है कि, कि ये कौन सा देश है जिसके साथ जो है टाई अप करना पड़ा ये निक्सो जो है निक्सोन 40 सिस्टम के लिए। बताइए कौन से देश के साथ टाई अप करना पड़ा, आंसर क्या है, रशिया, पोलैंड, टर्की या इजराइल? बताइएगा। ये एक स्पेयर यूएवी है। चलिए तो ये किसके साथ टाई अप है, तो ये टाई अप जो है इसराइल के साथ है। वैसे तो हम बेसिकली सारे टाई अप ही इसराइल के साथ करते हैं डिफेंस के या फिर टेक्नोलॉजी के। बताइए आंसर क्या है, ये क्वेश्चन कर लो। ओम प्रकाश भारद्वाज जो है इनका निधन हो चुका है और ये किस स्पोर्ट से संबंधित? बताइए ओम प्रकाश भारद्वाज जिनका निधन हो चुका है ये किस स्पोर्ट से संबंधित रहे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है बताइए ओम प्रकाश भारद्वाज। ठीक है, ऑबिचुरी के क्वेश्चन आते हैं, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बॉक्सिंग से संबंधित रहे। एक और क्वेश्चन देखिए, ये इंपॉर्टेंट है। फेडरल बैंक ने एक स्पेशल सेविंग अकाउंट खोला है, ठीक है, सेविंग स्कीम होगी, ठीक है। इसमें क्या होगा कि जो बच्चे बिलो 18 की एज के हैं उनके लिए सेविंग अकाउंट खोला गया है। सवाल बस इतना सा है कि इस सेविंग अकाउंट का नाम क्या है। बताइए, इस सेविंग अकाउंट का, ये जो स्पेशल सेविंग अकाउंट स्कीम खोली गई है, तो इस सेविंग अकाउंट का नाम क्या है बताइएगा। Fed first, Fed safe, Fed children, Fed child, बताइए क्या होगा आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये जो सेविंग अकाउंट है इसका नाम फेड फर्स्ट है। क्या है? फेड फर्स्ट इसका आंसर होगा। चलिए एक और question, which state launch application for online booking of hospital beds, ठीक है, अमृत वाहिनी। बताइए कौन सी स्टेट। देखिए कोरोना वायरस का लास्ट ईयर जो रहा था उसमें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रहा था, क्योंकि उस समय लैक रहा हॉस्पिटल में हर चीज़ का, बेड हॉस्पिटल एंड ऑल। उस समय एक ऑनलाइन बुकिंग जो है ना, होटल बेड्स बुकिंग का शुरू किया था अमृत वाहिनी के नाम से। किस स्टेट ने बताइए? अमृत वाहिनी के नाम से किस स्टेट ने, ठीक है, जिसमें बुकिंग पॉसिबल नहीं था, ठीक है, इतना आसानी से। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर झारखंड इसका आंसर है दोस्तों, झारखंड। एक और क्वेश्चन देखिएगा, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट जिसने इनो, जो इनोग्रेट किया है first human milk bank called nectar of life, ठीक है, ये पहला human milk bank nectar of life के नाम से कौन सी स्टेट ने जो है ओपन किया है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। नेक्टर ऑफ लाइफ के नाम से जो है first human milk bank launch किया है किस स्टेट के द्वारा? चलिए, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है कि ये किसके द्वारा, तो स्टेट कौन सी है? गोवा, गोवा के द्वारा ये किया गया है, है ना। एक और क्वेश्चन देखिएगा, Who won the Monaco Grand Prix 2021? बताइए मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसके द्वारा? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो ये ग्रैंड प्रिक्स, देखो ग्रैंड प्रिक्स के क्वेश्चन वैसे भी आते हैं, जैसे या तो इनमें से या तो लुइस हैमिल्टन या तो मैक्स वर्स्टैपन, इनमें से कोई, दोनों में से कोई एक जीतता है। तो अभी इसमें मैक्स वर्स्टैपन आंसर है, ऐसे कभी कभी लुइस हैमिल्टन ज़्यादा होता है। Country's first thunderstorm research test bed, ठीक है, कहाँ पे बनाया गया है? भारत का जो सबसे पहला थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड बनाया गया, ये कहाँ पे बनाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, नया क्वेश्चन है ये। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? भारत का सबसे पहला थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड कहाँ पे बिल्ड किया गया? तो ये बनाया गया है कहाँ पे? ठीक है, बालासोर में बनाया गया है, पीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए असोम माला प्रोग्राम लॉन्च किया प्राइम मिनिस्टर ने कहाँ पे? बताइए असोम माला प्रोजेक्ट जो है प्राइम मिनिस्टर ने खुद लॉन्च किया है, कौन सी स्टेट में? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। असोम माला प्रोजेक्ट प्राइम मिनिस्टर ने खुद लॉन्च किया है, कौन सी स्टेट में? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है असम। ठीक है, असम इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, कौन सा एप्लीकेशन है जो लॉन्च किया गया नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा? ठीक है, as a rival of WhatsApp for government employ, मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को व्हाट्सएप की जगह एज अ अल्टरनेटिव ये यूज करना पड़ेगा। ये करना है संदेश नाम का जो है ये एक तरीके से राइवल है, व्हाट्सएप का ही जैसा काम करेगा संदेश। एक और क्वेश्चन देखिए, रिसेंटली फैफ डुप्लेसी ने रिटायरमेंट ली है टेस्ट क्रिकेट से। खिलाड़ी बड़े फेमस थे, किस देश के खिलाड़ी बताइए? फैफ डुप्लेसी बड़ा फेमस नाम है, जैसे अभी क्रिस मॉरिस ने रिटायरमेंट लिया है वैसे ही फैफ डुप्लेसी का भी क्वेश्चन आ सकता है, क्रिस मॉरिस का। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है। फैफ डुप्लेसी तो साउथ अफ्रीका से है ना, तो कहाँ से? साउथ अफ्रीका से। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये देखो हमारा फॉरेन एक्सचेंज में अभी घाटा भी चल रहा है, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज का हिसाब देखा जाए तो आप छोड़ सकते हैं, कुछ क्वेश्चन स्किप करने वाले हैं, है ना, जैसे कि ये पता एपिक बैटल ऑफ लोंगेवाला किताब है, ठीक है, किसी समय इंडिया और पाकिस्तान के वॉर के बीच में ये बैटल ऑफ लोंगेवाला हुई थी और उसके ऊपर किताब लिखी गई है। ये किताब जो है किसके द्वारा लिखी गई? शिरीष गांधी, भरत कुमार, सुकुमार अवस्थी, ठीक है, आशीष लोहिया, किनके द्वारा ये किताब लिखी गई है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। एक अच्छा क्वेश्चन है, पूछा आ सकता है कि किताब किसने लिखी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो ये एपिक ऑफ लोंगेवाला भरत कुमार के द्वारा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, देखिए आरबीआई ने कौन सी कंपनी को अलाउ किया है कि वो एक्वायर कर सकते हैं दीवान हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन। ये पहले तो आरबीआई अलाउ करती है और उसके बाद कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया उस पर ऑब्जर्वेशन करती है, दोनों चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये किसने अलाउ किया है, जल्दी से बताइए।
चलिए, तो ये किसने, पिरामल ग्रुप जो है इनके द्वारा जो है एक्वायर किया गया है, ठीक है। बताइए, यूनाइटेड लॉन्च अलायंस जो है इन्होंने अपना एक रॉकेट लॉन्च किया है कैप स्पेस फोर्स स्टेशन से, फ्लोरिडा से। सवाल बस इतना पूछा गया कि ये जो रॉकेट लॉन्च किया गया यूनाइटेड लॉन्च अलायंस के द्वारा, ये कौन सा रॉकेट है? कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये कौन सा लॉन्च रॉकेट है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, एटलस वीज का आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, इन फरवरी बीस इक्कीस the RBI has brought which bank under its regulatory preview, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। देखिए अगर देखा जाए कि भाई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कौन से बैंक को अपने प्रीव्यू में रखा है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, स्टेट बैंक ऑफ सिक्किम को। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिएगा, Which country will host the बीस तेईस फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कौन सी कंट्री होस्ट कर रही है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। और चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर ये है न्यूजीलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया, इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करेगा, ठीक है। देखिए भारत यूनाइटेड नेशन में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करता है, अलग अलग, ठीक है, पर्पस रह सकते हैं, चाहे वो टेररिज्म ख़त्म करने के लिए, चाहे वो जेंडर इक्वालिटी के लिए। तो ये अभी gender equality and women empowerment के ऊपर जो है भारत ने कंट्रीब्यूशन किया है। ये कंट्रीब्यूशन कितने डॉलर का है, तो ये कंट्रीब्यूशन कितने डॉलर का है, तो इतने डॉलर का कंट्रीब्यूशन किया है। एक जो है टेररिज्म को एलिमिनेट करने के लिए भी है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Aman Sir wifistudy, आप इसे ज्वाइन कर लीजिए, इसे आप ज्वाइन करिए ज़रूर, ठीक है। Which US based company has announced to stop offering domestic payment service, within. देखिए कौन सा यूएसए पेमेंट सर्विस है, ठीक है, इन्होंने अब इंडिया में सर्विसेज बंद करी है। ऐसा नहीं कि इंडिया में किसी ऐसे कारण से करी है कि इंडिया में अच्छा नहीं मिल रहा कुछ, ठीक है, तो मतलब बहुत सारे कॉम्पिटिटर बढ़ जाते हैं तो किसी न किसी देश से सर्विसेज कम की जाती है, जैसे चाइना से याहू ने कम कर दी, ख़त्म कर दी, ठीक है, तो ये तरीका रहता है, तो पेपाल के द्वारा किया गया, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा, ये क्वेश्चन नहीं करना है, जीडीपी वैल्यू जो है नहीं करने की जरूरत। कौन सा कंट्री है जिसमें जिसने एक स्पेस एजेंसी सक्सेसफुली लॉन्च करी है, जो कि इनका फिफ्थ रोवर है परसिवरेंस नाम का, कहाँ पे? मार्स में। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कहाँ पे? मार्स में। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है कि इस क्वेश्चन का आंसर यूएसए है, ठीक है, यूएसए इसका आंसर बताइएगा। Oil India gas, oil and natural gas corporation ONGC जो है ये भारत में पहला first geothermal field development project launch कर रहा है। सवाल अब ये पूछा जा रहा है कि जो भारत में पहला ओएनजीसी के द्वारा first thermal geothermal field development project launch किया जा रहा है, कहाँ पे लॉन्च किया जा रहा है, लोकेशन कौन सी है, ठीक है। तो लोकेशन पे क्वेश्चन वैसे बहुत आते हैं कि भाई इनकी लोकेशन है कहाँ पे, तो लोकेशन इनकी सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि इसकी लोकेशन लद्दाख है, ठीक है, लद्दाख इसकी लोकेशन है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, रनवे टू स्किल्ड इंडिया इस किताब के ऑथर कौन है? रनवे टू स्किल्ड इंडिया इस किताब के ऑथर कौन है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। रनवे टू स्किल्ड इंडिया इस किताब के ऑथर कौन है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, डार्ली ओ कोसे इसका आंसर है। मुश्किल क्वेश्चन है लेकिन ये देखो बड़ा आसान क्वेश्चन, ठीक है। देखिए कौन सा इसमें से कंपनी है जो कि यूपीआई ट्रांजैक्शन में बिलियन ट्रांजैक्शन क्रॉस कर चुका है, तो बड़ी बात है। वैसे तो भारत सबसे ज़्यादा यूपीआई पेमेंट ट्रांजैक्शंस कर रहा है, ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का सबसे कन्वीनियंट सोर्स है एक तरीके से UPI without any charges, without any transaction, तो डेफिनेटली और ह्यूज अमाउंट कर सकते हैं, तो इसलिए भारत कर रहा है, है ना। तो आंसर है फोन पे, फोन पे पे किया जा रहा है। Where did President Ramnath Kovind inaugurated General Thimayya memorial museum? तो जनरल थिमाया मेमोरियल म्यूजियम राष्ट्रपति जी ने कहाँ पर इनोग्रेट किया? लेटेस्ट में इनोग्रेशन है तो पूछा गया ये कहाँ पे। बेटा ध्यान रखना, आपका आज एक टेन ए एम पे ज़रूरी सेशन है wifistudy पे, फाइनल सेशन होगा जो आपका रिवीजन सेशन है, फिर दोबारा सात बजे से रेगुलर क्लास स्टार्ट हो जाएगी। बस टेन बजे जो भी, दस बजे जो भी बच गया है ना, ठीक है, चाहे वो हिस्ट्री का बचा हो, पॉलिटी का, स्टैटिक gk का, साइंस का, सब कवर करा दूंगा आपको। ठीक है, दस बजे wifistudy पे। उसके अलावा फिर सात बजे आपकी क्लास है और बीच में वर्ल्ड अफेयर की वीडियो जिसने नहीं देखी होगी ना भाई देख लेना। कर्नाटका है, यहाँ पे इनोग्रेट किया गया। Indo Pak veteran major general थे जिनका निधन हुआ फिलहाल, मतलब ये इंडिया पाकिस्तान का जब युद्ध हुआ था उस समय ये जनरल थे, ठीक है, इन द वॉर, ठीक है, इंडिया की तरफ से। और इनका नाम क्या है, तो आंसर है इस क्वेश्चन में बी के महापात्रा। बताइए, टाइगर जो कि transforming intelligent ground exclusion robot है, एक सेकंड यूटिलिटी मोबिलिटी व्हीकल है, कौन सी कंपनी, कार कंपनी है जिसने इसे लॉन्च किया है? बड़ा फेमस है टाइगर। ये सेकंड, ये एक तरीके से इससे पहले भी लॉन्च हुआ था टाइगर, अब दोबारा लॉन्च किया गया है। बताइए किसके द्वारा, हिंडोई के द्वारा लॉन्च किया गया क्या? बताइए, is it launch by Hyundai? जल्दी से बताइएगा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए, तो हिंडोई के द्वारा लॉन्च किया गया है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, ठीक है, आंसर है हिंडोई। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिएगा। टाटा ग्रुप ने 68% एक्वायर किया है कौन से ग्रोसरी स्टॉक के? देखिए टाटा ग्रुप ने बहुत कुछ एक्वायर किया है। 68% स्टेक जो है किसके लिए है, तो बिग बास्केट के लिए है या ग्रोसफर के लिए है? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बिग बास्केट के 68% स्टेक। ठीक है सर, कैप्टन सतीश कुमार कौन सी फील्ड से संबंधित थे? ठीक है, तो ये आसान है, छोड़ेंगे इसको। बताइए, who has been elected as the president of Central Tibetan Administration? बताइए सेंट्रल तिब्बतन एडमिनिस्ट्रेशन के जो प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए हैं वो कौन किए गए? चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन बहुत मिलते हैं और इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये जो प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए वो क्या है, पेम्पा तेसरिंग जो है इनको इलेक्ट किया गया है। ठीक है, पेम्पा तेसरिंग को जो है इलेक्ट किया गया president of Central Tibetan Administration. Mrs mission oxygen self reliance scheme जो है, जिससे कि जो ऑक्सीजन की नीड है वो पूरी हो सके, तो कौन सी स्टेट ने ऐसा मिशन लॉन्च किया है ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस? बताइए आंसर क्या है। मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस जो है कौन सी जो है स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, महाराष्ट्र इसका आंसर है। ठीक है, महाराष्ट्र इसका आंसर है। बताइए, recently Prashant Mohapatra passed away, इनका प्रोफेशन क्या था? तो इनका प्रोफेशन था ये, ठीक है, स्पोर्ट्स से संबंधित है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है।
Which state government with support from Deloitte, इन्होंने एक संजीवनी परियोजना लॉन्च करी है। स्टेट ने संजीवनी परियोजना लॉन्च करी है with the help of Deloitte. सवाल ये पूछा जा रहा है कौन सी स्टेट, ठीक है, with the help of Deloitte करा है संजीवनी परियोजना, कौन सा स्टेट? तो दोस्तों ये स्टेट कौन सा है? ये स्टेट हरियाणा है, ठीक है, ये स्टेट हरियाणा है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये अख्तर अली इंडिया के प्लेयर हैं जिनका निधन हुआ। सवाल ये पूछा रहा है कि अख्तर अली जी जो है कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित रहे जिनका हाल फिलहाल में निधन हुआ। प्रसिद्ध नाम रहा है, ठीक है, अख्तर अली कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित? तो ये संबंधित थे, ध्यान रखिएगा, टेनिस से। किससे? टेनिस से। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये स्टेट ऑफ वर्किंग इंडियन बीस इक्कीस के अनुसार, ठीक है, वन ईयर ऑफ कोविड नाइन्टीन का ये पूरा एवरेज है, तो इनकम जो है कितनी गिरी है, ठीक है, बताइएगा। इनके अनुसार, इनकी रिपोर्ट के अनुसार भारत में हर आम नागरिक की जो इनकम गिरी है ऑन एन एवरेज वो कितनी गिरी है कोविड नाइन्टीन की वजह से, तो ये इनकम गिरने का आंकड़ा जो है सत्रह परसेंट है, seventeen percent fall of the income. एक और क्वेश्चन देखिएगा, who as appointed brand ambassador of Digit insurance, Virat Kohli है, फेमस नाम है, ठीक है, बताइएगा। Recently world cup winning midfielder Sami Kadaria announce the retirement. सवाल ये पूछा जा रहा है कि ये जो खिलाड़ी हैं, ठीक है, समी कदरिया, ये कौन से देश से संबंधित है जिन्होंने हाल फिलहाल में रिटायरमेंट ली, बताइए। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जिन्होंने हाल फिलहाल में रिटायरमेंट ली है ये कौन से देश से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, जर्मनी, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, who won the men's Lyon Open title बीस इक्कीस, बताइए मेंस लायन ओपन टाइटल बीस इक्कीस कौन जीते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए, पार्टिसिपेट करिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये टाइटल कौन जीते? चलिए ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का स्टेफनोस, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, किताब के ऑथर कौन है? Louis Banks symphony of love, इस किताब के ऑथर कौन है, जल्दी से बताइएगा। अ सिम्फनी ऑफ लव जो किताब है, इस किताब के ऑथर कौन है, ठीक है, आंसर क्या है, लुइस बैंक्स की बुक है, ठीक है। अब वैसे ये जो है फेमस नाम है, ठीक है, आशीष घटक, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा, ये क्वेश्चन नहीं करना है, बताइए कित-, किताब ही आ रही है आज ज़्यादातर, ब्यूटीफुल थिंग्स जो है ये किताब किसके द्वारा, तो आंसर इस क्वेश्चन हंटर बिडन, अरे नेशनल एंटी टेररिज्म डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? कमेंट करिएगा दोस्तों, नेशनल एंटी टेररिज्म डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नेशनल एंटी टेररिज्म डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, ध्यान रखिएगा आंसर इस क्वेश्चन इक्कीस मई। ये एक और क्वेश्चन देखिएगा, रिसेंटली ना इंडिया ने कौन से देश के साथ टाई अप किया है और एक मिलिट्री कॉर्पोरेशन किया गया है दोनों के बीच में, ठीक है, मैरीटाइम इश्यूज पे सवाल बस इतना पूछा गया है कौन सा देश है। इंडिया ने मॉरिशस के साथ किया है, ओमान के साथ, श्रीलंका के साथ, थाईलैंड। ठीक है, बताइए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है मिलिट्री कॉर्पोरेशन पे किसके साथ किया गया है? बताइए क्या इसका आंसर श्रीलंका है? तो इस क्वेश्चन का आंसर ओमान है। ठीक है, मैरीटाइम इश्यूज पे ओमान के साथ ही किया जा सकता है। ओमान के साथ हमारी वैसे ही बहुत सारी एक्सरसाइज होती है मैरीटाइम से संबंधित। ठीक है, हाल फिलहाल में जो है फैक्ट्री और डॉकयार्ड वर्क के लिए ministry of labour and employment ने एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है। ठीक, किसने? Ministry of labour and employees ने। ठीक है, किसके लिए? फैक्ट्री और डॉक वर्क्स के लिए। सवाल पूछा जा रहा है इसके हेड कौन है, बताइए इस एक्सपर्ट कमेटी के हेड कौन है, जल्दी से बताएंगे। लेटेस्ट कमेटीज हमें पढ़नी है तो उनमें से एक ये लेटेस्ट कमेटी है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो ये आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि ये जो कमेटी है, ध्यान रखिएगा आंसर है इस क्वेश्चन का आर के एलेंगवन के नाम से हेड जो है उनके द्वारा ये एक्सपर्ट कमेटी देखी जाएगी। ठीक है, ये क्वेश्चन नहीं करना है, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने प्रपोज किया है पचास billion plan to vaccinate everyone by mid बीस बाईस? तो पचास बिलियन डॉलर का प्लान जो है क्या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है? मतलब ये आइडिया दिया एक तरीके से ठीक है कि भाई पूरी दुनिया को वैक्सीनेट कर देंगे बीस बाईस तक। ठीक है, चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आईएमएफ है इसका आंसर। ठीक है, वैसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन दे ही नहीं रखा। ठीक है, सुप्री पल्मा जो है किताब के ऑथर कौन है? Who is the author of the book Supri Palma, जल्दी से बताइएगा। तो इस किताब के ऑथर कौन है? ठीक है, आंसर शैलेंद्र जोशी, नाम बड़ा फेमस शैलेंद्र जोशी। देखिए हाल फिलहाल में ये क्वेश्चन नहीं करना है क्योंकि देखो क्योंकि साइक्लोन हिट बहुत पहले हो चुका है तो अब वो इतना कंटेस्ट में है नहीं। इंडिया का रैंकिंग क्या है? E Y renewable energy country attractiveness index में इंडिया का रैंकिंग क्या है, ये क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, E Y renewable energy country attractiveness index में इंडिया का क्या रैंक है? कमेंट करिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। इंडिया का रैंक क्या है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि भाई इंडिया का रैंक थर्ड है, ठीक है, इंडिया का रैंक थर्ड है। इसमें एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिएगा। एशियन इंडिया हैकथॉन 2021 की अगर बात करी जाए तो ये एशियन इंडियन हैकथॉन 2021 जो है ये कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया, मतलब कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा ये लॉन्च किया गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना है ये कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ये लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। चलिए तो दोस्तों ये क्वेश्चन का आंसर बताइएगा कि S and P Standard and Poor जो ग्लोबल मार्केट इंटेलिजेंस डाटा है, ठीक है, उनके according second largest insurtech market Asia की कौन सी कहाँ पे है, ठीक है, तो आंसर है India. India is the largest जो है second largest insurtech market in Asia Pacific. तो डेफिनेटली इंडिया बहुत चीज़ों में आगे है, ठीक है। ये क्वेश्चन रिक्वायर्ड ही नहीं है कि कौन इस समय, अच्छा देखिए ये इसलिए रिक्वायर्ड है क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन से है, तो ऑक्सफोर्ड यूनि जो स्टूडेंट्स यूनियन प्रेसिडेंट है वो बाय इलेक्शन में कौन बने, अवनी भूटानी, ठीक है, याद रख लेना क्योंकि नाम से पता चल रहा है कि क्या पता हमें ये क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, तो याद रखिएगा, है ना। ऑक्सफोर्ड इज अ, ठीक है, आप सभी जानते हैं सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है। आईटीसी ग्रैंड चोला होटल जो है ये कौन सा है जिसको स्वच्छ होटल अवार्ड मिला था स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में? तो वैसे भी आईटीसी ग्रैंड चोला होटल जो है बाय गवर्नमेंट होल्ड किए जाते हैं और ये जो है one of the premium hotels में से एक होते हैं, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, किसे स्वच्छ सर्वेक्षण दिया गया है? तो डेफिनेटली यहाँ पे तो स्वच्छ सर्वेक्षण होगा ही, है ना, स्वच्छ होटल ही होंगे ये, ऐसे स्वच्छ तो के बिना हो ही नहीं सकते। गिंडे इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, recently Shashikala passed away, she belong to which field? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
चलिए तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि इस क्वेश्चन का आंसर है एक्ट्रेस, इसका आंसर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। निधन इनका हुआ है तो इनका पैसे भी पता होना चाहिए, फेमस नाम रहा है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा Who has been appointed as a chairman of Capacity Building Commission known as Mission Karam Yogi, ठीक है। हाल फिलहाल में जो ये कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन बनाया गया है मिशन कर्म योगी, तो इसके जो चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं वो कौन अपॉइंट किए गए? गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग सभी को, ठीक है। बस मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वर्ल्ड अफेयर की आप वीडियो देख लेना, ठीक है, जो भी बच्चे अभी आए हैं। तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का आंसर है आदिल जिनुल भाई जो है इन्हें जो है अपॉइंट किया गया है। New director general of National Council of Applied Economic Research. बताइए हाल ही फिलहाल में नए डायरेक्टर जनरल बनाए गए National Council of Applied Economic Research. Answer क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए ये जो अपॉइंट किए गए हैं, ठीक है, ये न्यू डायरेक्टर जनरल का नाम है पूनम गुप्ता जी। एक और क्वेश्चन देखिए, सोल्व करिए, बताइए आंसर क्या है इस question. India US joint military exercise युद्ध अभ्यास 2020 जो है कहाँ पे हुई? ठीक है, 20 है तो बस ये 20 का थोड़ा सा आइडिया रख लो कि बीकानेर में हुई, इतना इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि वो 20 का थोड़ा सा दूर पड़ जाएगा। वर्ल्ड टर्टल डे का थीम क्या रहा? बताइए what was theme of World Turtle Day, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, तो दोस्तों वर्ल्ड टर्टल डे का थीम क्या रहा, तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, टर्टल रॉक्स थीम रहा। ये एक और क्वेश्चन देखिएगा, Who is appointed as the chairman of National Commission for Scheduled Caste, बताइए chairman of National Commission for Scheduled Caste के, ठीक है, कौन रहे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि चेयरमैन कौन रहे, इस क्वेश्चन का आंसर है विजय सांपला, ठीक है, chairman of National Commission for Scheduled Caste. एक और question, what is the name of third Scorpene submarine which was recently commission Indian Navy? ठीक है, थर्ड स्कॉर्पियन सबमरीन के, ठीक है, चेयरमैन कौन रहे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अच्छा ये थोड़ा अलग क्वेश्चन है, थर्ड स्कॉर्पियन सबमरीन का ही नाम पूछा गया है जिसको कमीशन किया गया इंडियन नेवी के द्वारा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आईएनएस खरंज, आईएनएस खरंज। एक और क्वेश्चन है, eleventh World Petrocoal Congress and World Future Fuel Summit, ये दोनों के दोनों जो है कहाँ पे हुए? ठीक है, दोनों में से कोई सा भी पूछा जा सकता है, एक ही टाइम में हुए, एक ही जगह पे हुए, बताइए कहाँ पर, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखिएगा न्यू दिल्ली में हुआ है ये, ठीक है। एक और क्वेश्चन सोल्व करें, ठीक है, wisdom for startup from grown ups, ठीक है, ये एक तरीके से डिस्कवरी ऑन कॉर्पोरेट आयुर्वेदा है, ये किसके द्वारा लिखा गया हो सकता है बताइएगा, इसके ऑथर कौन हो सकते हैं?
चलिए, तो इसके ऑथर कौन है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का answer both A and B, R K R Gopal Krishnan. तो हमने ऑलमोस्ट क्वेश्चन कर लिए हैं, ये हमारा जो है ये फाइनल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। उसके बाद आप 10 बजे आइएगा, जो भी बच गया है कंपाइलेशन में मैं आपको 10 ए एम पे wifistudy पे कराऊंगा, ठीक है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। With which country has Israel begun the developing range ballistic missile interceptor Arrow 4? तो कौन से देश के साथ इजराइल एरो 4 जो है कंस्ट्रक्ट करने वाला है, बताइएगा। तो ये फाइनल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए और फिर आप वर्ल्ड अफेयर का वीडियो देखिए सारे के सारे। जो भी अच्छा देख रहा है वर्ल्ड अफेयर का वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत बेनिफिशियल आप सभी के लिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, यूएसए के साथ। चलिए, तो जो भी बच्चा है आप सारे के सारे वर्ल्ड अफेयर का वीडियो देख लेना और 10 बजे अभी कंपाइलेशन होगा। ये कितने बजे? 10 बजे कंपाइलेशन होगा। wifistudy पे ही क्लास है। मेरे टेलीग्राम चैनल पे सब कुछ अवेलेबल होता है, जिसमें से सबसे ज़रूरी वर्ल्ड अफेयर का वीडियो है आज का, और 10 बजे की क्लास, ठीक है, 10 बजे की क्लास। ये मैंने कंपाइलेशन इसलिए डाल दिया कि बच्चों का एक क्विक रिवीजन होगा कुछ क्वेश्चंस का, अच्छे क्वेश्चंस का, तो वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। Telegram channel Aman sir wifistudy search करें, जिसमें आपको जस्ट ऊपर ही आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और फिर इसमें वर्ल्ड अफेयर की वीडियो देखना, और 10 बजे इसमें टेलीग्राम चैनल पे पूरा एक कंप्लीट लिंक भी आएगा, ठीक है, कंपाइलेशन का, वो भी ज़रूर देखिए, ठीक है। चलिए, तो मिलते हैं आप सभी से 10 ए एम पे। आप सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और वर्ल्ड अफेयर का वीडियो ज़रूर देखें। और मिलते हैं 10 बजे अभी दोबारा, ठीक है। ओके बाय सभी, thanks a lot for watching.